Hello friends, welcome back to my channel. आज हम लोग बात करेंगे VIKAS ECOTECH LIMITED के बारे। आज मैं आपको VIKAS ECOTECH LIMITED का टारगेट बताऊंगा और स्टॉप लॉस भी। आप लोग मेरे वीकली और मंथली, मंथली कैंडल के एनालाइज को भले नेगलेक्ट कर दीजिए, मगर डे कैंडल का जो मेरा एनालाइज है वो पूरी तरह परफेक्ट है। आप किसी भी सलाहकार से सलाह लेके पूछ सकते हैं अगर मेरा डे कैंडल का टारगेट और स्टॉप लॉस ख़राब हो, गलत हो या पाँच पैसे का भी ऊपर नीचे हो। मैं पूरा पाँच पैसे का चैलेंज देता हूँ सारे राइडर को, कहीं से भी पूछवा लो अपने किसी भी टीचर से। तो चलिए मैं आपको डायरेक्ट टारगेट और स्टॉप लॉस देना शुरू करता हूँ। आज इसकी क्लोजिंग हुई है दो रुपये तीस पैसा पे और मेरा अगला टारगेट जो रहेगा वो होगा फर्स्ट टारगेट दो रुपये पचास पैसे का और सेकंड जो टारगेट होगा वो होगा दो रुपये, दो रुपये पचासी पैसे का और इसका थर्ड जो टारगेट होगा वो होगा तीन रुपये पचपन पैसे का। ठीक है फ्रेंड, यहाँ तक आपको समझ आ रहा होगा। अब हम लोग बात करेंगे स्टॉप लॉस की। तो मेरा फर्स्ट स्टॉप लॉस रहेगा दो रुपये पंद्रह पैसा का। सेकेंड स्टॉप लॉस जो होगा वो होगा एक रुपये अस्सी पैसे का और थर्ड जो स्टॉप लॉस होगा, देख लीजिए कि कहाँ कहाँ पे लाइन टच कर रहा है। यहाँ देखिए, यहाँ टच कर रहा है, यहाँ टच कर रहा है और यहाँ भी टच कर रहा है। जो सबसे ज़्यादा टच करता है वही हमारा सपोर्ट और रेसिडेंस बनता है फ्रेंड। ठीक है, ये सिंपल फंडा है, आप लोग भी सीख लीजिए, एनालाइज करने में कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। और अगर आपको जहाँ समझ नहीं आया आप लोग कमेंट्स कर सकते हैं। इसका सेकंड स्टॉप लॉस एक रुपये अस्सी पैसा और थर्ड जो स्टॉप लॉस होगा वो होगा एक रुपये पैंतालीस पैसा, एक रुपये पैंतालीस पैसा। तो अब हम लोग बात करते हैं यहाँ से वीकली कैंडल पे। अब हम लोग वीकली कैंडल का ग्राफ सेट करेंगे। ये देखिए, इसका वीकली कैंडल पे जो फर्स्ट टारगेट मुझे दिख रहा है वो है तीन रुपये पंचानवे पैसे का, तीन रुपये पंचानवे पैसे का। और सेकंड जो मुझे दिख रहा है वो है सात रुपये बीस पैसा का, सात रुपये बीस पैसा का। और थर्ड जो मुझे दिख रहा है वो काफ़ी बड़ा है, ग्यारह रुपये का है, ग्यारह रुपये पचास पैसे का।
ग्यारह रुपये पचास पैसे का मेरा थर्ड टारगेट होगा। अब हम लोग बात करेंगे इसमें स्टॉप लॉस की, तो इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा एक रुपये पंचानवे पैसा का, एक रुपये पंचानवे पैसा का इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा। और सेकंड जो स्टॉप लॉस होगा वो होगा एक रुपये पचास पैसे का। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम लोग चलते हैं मंथली कैंडल पे। तो मैंने मंथली कैंडल का ग्राफ लगा लिया है, मैं थोड़ा ग्राफ बढ़ा कर लेता हूँ। इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा तीन रुपये नब्बे पैसा का, तीन रुपये नब्बे पैसा का। और सेकंड जो टारगेट होगा वो होगा सात रुपये पंद्रह पैसा का, सात रुपये पंद्रह पैसा का सेकंड टारगेट होगा। और थर्ड जो होगा वो होगा ग्यारह रुपये पैंतालीस पैसे का, ग्यारह रुपये पैंतालीस पैसे का इसका थर्ड टारगेट होगा। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे स्टॉप लॉस की। तो फर्स्ट स्टॉप लॉस इसका होगा एक रुपये नब्बे पैसा का, एक रुपये नब्बे पैसा का। और सेकेंड स्टॉप लॉस होगा एक रुपये पैंतालीस पैसे का, एक रुपये पैंतालीस पैसे का। तो फ्रेंड्स, कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी। और इस टाइप की वीडियो मैं आपके लिए लाते रहता हूँ। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो मिलते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।